सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं विप्रो लिमिटेड के बारे में। जैसे कि देख पा रहे होंगे आज के टाइम पे स्टॉक ने ठीक ठाक आज के डे में क्लोज आउट दिया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। लास्ट वन वीक की बात करें तो नॉर्मल चल रहा है। लास्ट वन वीक की बात करें तो यहाँ पे भी कुछ खास डिफरेंस नहीं है, बट लास्ट वन ईयर की बात करें तो लगभग ट्वेंटी एट परसेंट का माइनस में रिटर्न दिया है। अपने ऑल टाइम हाई की बात करें तो वहाँ से कंपनी ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव परसेंट के डिस्काउंट पे ट्रेड कर रही है। और मैं यही इसलिए बता रहा हूँ आपको क्योंकि दोस्तों आज कंपनी ने अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट अनाउंस किया है। तो ये रहा कंपनी का क्वार्टर वन का रिजल्ट। एंड बात करते हैं कि क्या हमें इसके बाद और ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेंगी या हमें यहाँ से एक बाउंस बैक देखने को मिल सकता है due to this quarter result. So let's start the topic. तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये रहा कंपनी का जून क्वार्टर का रिजल्ट, ये रहा मार्च क्वार्टर का और ये लास्ट ईयर के जून क्वार्टर का रिजल्ट है। तीनों को कंपैरिजन किया गया है। ये कंपनी का टोटल इनकम है as compare to the last quarter and पिछले ईयर के लास्ट क्वार्टर के मुकाबले कंपनी ने इनकम वाइजली काफ़ी अच्छी यहाँ पे ग्रोथ दिखाई है, एक डिसेंट सी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बात करते हैं कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस की, तो उसमें कंपनी ने अपने एक्सपेंसेस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ाए हैं अपने ऑल टाइम हाई पे, मतलब इनकम भी बढ़ी है और एक्सपेंसेस भी बढ़ा है। तो ये आपको एक तरीके का वन पॉइंट यहाँ पे प्लस हो रहा है तो यहाँ पे वन पॉइंट माइनस हो जा रहा है। तो टोटल टैक्स एक्सपेंसेस भी कंपनी के बढ़ रहे हैं क्योंकि ऑफकोर्स इनकम बढ़ी है। देन एंड में अगर हम बात करें कंपनी के मेनली प्रॉफिट की, कि कंपनी ने प्रॉफिट कितना कमाया, तो यहाँ पे कंपनी का आप प्रॉफिट देख पा रहे ट्वेंटी सेवन, मैं आपको लास्ट के डोज बता रहा हूँ, बट यहाँ पे देखने को मिल रहा है लगभग थर्टी फाइव का। ये आंकड़ा आपको थोड़ा कम देखने को मिल रहा होगा, बट अगर आप एक बड़े कैलकुलेशन में देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है इन दोनों के बीच में। और लास्ट ईयर के क्वार्टर में भी आपको थर्टी फाइव देखने को मिल रहा था, तो उसके मुकाबले ये काफ़ी ज़्यादा अभी के टाइम पे गिर चुका है। मतलब कंपनी वैसे ही गिर रही है और ऊपर से इतना ख़राब क्वार्टरली रिजल्ट, तो मेरे को अभी समझ नहीं आ रहा बिल्कुल भी, क्योंकि पर्सनली मेरे को कंपनी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, लेकिन अभी के टाइम पे आफ्टर द वॉर और जो भी अमेरिका में रिसेशन का फियर चल रहा है, ये सारी चीज़ों को देखते हुए कंपनी का नो डाउट इफेक्ट पड़ा है। कंपनी के इफेक्ट इस बात पे पड़ा है क्योंकि कंपनी ने अपने एम्प्लॉय कॉस्ट बढ़ाए हैं काफ़ी ज़्यादा, आप जैसे कि देख पा रहे जहाँ पे यहाँ पे आपको देखने को मिला था टू वन टू, यहाँ पे आप टू वन सिक्स होने को मिल रहा है, तो ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी बात है। इसके अलावा आप बात करें purchase in stock in trade, तो इसमें भी कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसेस बढ़ाए हैं। लाइक यहाँ पे सोलह देखने को मिल रहा था, यहाँ पे चौबीस देखने को मिल रहा है। कंपनी के ट्रैवल खर्चे की बात करें, इसके अलावा फैसिलिटी ऑफ एक्सपेंसेस, तो दोनों में ही यहाँ पे आपको बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। ट्रैवल्स में तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। तो ये सारी चीज़ें आपको नोट करने वाली होती है कि कंपनी कहाँ पे ज़्यादा खर्चा कर रही है, कहाँ पे कम खर्चा कर रही है, और इन सब चीज़ों को देखते हुए आपको एक लॉन्ग टर्म के लिए डिसीजन प्लान करना चाहिए। तो मुझे नीचे लिख के बताइएगा कि आप क्या इस रिजल्ट से खुश हैं। पर्सनली बोलूँ मैं काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ स्टॉक से। मैं सोचा था कि आज के टाइम के बाद से ये थोड़ा सा एक बाउंस बैक दिखाएगा, बट मेरे हिसाब से यहाँ पे अब एक भारी बिकवाली देखने को मिल सकती है। तो मुझे नीचे लिख के बताइएगा कि क्या आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। सो जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।